हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study ITI में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग ITI प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए सभी जीके जीएस के सभी सब्जेक्ट के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन का दोस्तों हम लोग तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का चार नंबर वीडियो है। इस तरह का दोस्तों हम आपको बता दें कि तीन वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। तो अगर अभी तक आप उस सभी तीन वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के पहले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं, जो कि दोस्तों ITI प्रवेश परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक दे दिए, वहां से जाकर के आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि पिछले क्लास में हम केमिस्ट्री का पचहत्तर क्वेश्चन दोस्तों देख चुके हैं। तो आज का जो क्लास होगा दोस्तों वो आपका छिहत्तर नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होगा। तो आज का जो दोस्तों आपका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि प्रथम विश्व युद्ध में निम्नलिखित में से किस एक का रासायनिक आयुध के रूप में उपयोग किया गया था, यानी कि रासायनिक हथियार के रूप में जो है आपका प्रथम विश्व युद्ध में किसका प्रयोग किया गया था। तो छिहत्तर का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन होगा सही होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि है ना मस्टर्ड गैस का, किसका दोस्तों मस्टर्ड गैस का जो है प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट आपका जो सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि कच्चे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है। तो कच्चे फलों को दोस्तों आपको बता दें कि कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए जो है एसीटिलीन का प्रयोग किया जाता है। तो ए ऑप्शन आपका जो है बिल्कुल ही सही होगा, एसीटिलीन का। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य प्रशीतक घरेलू प्रशीतित्रों के रूप में प्रयोग किया जाता है। कौन सा जो है सामान्य प्रशीतक जो है घरेलू प्रशीतित्रों के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो अठहत्तर का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि ऑक्सीजन। कौन सा दोस्तों ऑक्सीजन यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपका जो उनासी नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि शराब का निर्माण किस क्रिया के परिणाम स्वरूप होता है। शराब का निर्माण किस क्रिया के परिणाम स्वरूप होता है। तो यहाँ पर उनासी का जो ए ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा, किण्वन। किसका, कौन सा विधि दोस्तों, किण्वन विधि द्वारा जो है शराब का निर्माण किया जाता है। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि बायोडीजल के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है। बायोडीजल के उत्पादन में कौन सा प्रक्रिया अपनाया जाता है ये आपको बताना है। तो अस्सी का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि ट्रांसएस्टिफिकेशन है ना, ट्रांसएस्टरीफिकेशन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ जो आपका इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि निम्नलिखित कार्बनिक यौगिकों में से किसे आयरन है ना, यहाँ पर आपको बोला किसे आयरन यौगिक से उत्पन्न दाग को निकाला जाता है। बोला गया कि निम्नलिखित में से किस कार्बनिक यौगिकों में से किसे आयरन यौगिकों के आयरन यौगिकों से उत्पादन दाग को निकाला जाता है। तो इक्यासी का जो सही आंसर होगा ए होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि ऑक्सैलिक अम्ल को, किसको दोस्तों? ऑक्सैलिक अम्ल। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और उसे सबमिट करो और तीन सेकंड के अंदर उसका वीडियो सॉल्यूशन पाओ। क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके नीट, आईआईटी, जेईई मेंस और एडवांस के लेवल तक। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो बिरासी नंबर क्वेश्चन है, पूछ रही है कि लौह उत्प्रेरक की उपस्थिति में बेंजीन क्लोरीन गैस के साथ प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है? बेंजीन जो है वो क्लोरीन गैस के साथ प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है, ये आपको बताना है। तो बिरासी का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि क्लोरोबेंजीन। कौन सा दोस्तों? क्लोरोबेंजीन आपका सही आंसर होगा। तिरासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ खाने की वस्तुओं में, खाने की वस्तुओं के परीक्षण के रूप में, परीक्षण में प्रयुक्त होता है? तो तिरासी का जो दोस्तों यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी कि सोडियम बेंजोएट का दोस्तों खाने के वस्तुओं के परीक्षण के रूप में इसका यूज किया जाता है। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बुलेट प्रूफ सामग्री बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? बुलेट प्रूफ आप सभी जानते होंगे, जर्सी भी आता है, बुलेट प्रूफ गाड़ी भी आता है, तो उसको बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो चौरासी का जो सी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि पॉलीएथिलीन का, पॉलीएथिलीन का प्रयोग किया जाता है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और क्वेश्चन को सीखने की कोशिश कीजिएगा, और अगर अभी तक लाइक नहीं किए वीडियो को तो जरूर लाइक कर दीजिए। पचासी नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि रेयॉन के निर्माण में कौन सा मुख्य कच्चा माल प्रयोग किया जाता है? रेयॉन के निर्माण में जो है कौन सा मुख्य कच्चा माल प्रयोग किया जाता है? तो आपको बता दें कि पचासी का जो सही आंसर होगा वो बी हो जाएगा, पचासी का बी ऑप्शन यानी कि सेलुलोज। कौन सा दोस्तों? सेलुलोज यहाँ पर सही आंसर होगा। छियासी नंबर क्वेश्चन है, एमाइडो को किस अभिक्रिया द्वारा है ना एमाइनो में बदला जाता है? एमाइडो को किस अभिक्रिया द्वारा एमाइनो में बदला जाता है, ये आपको बताना है। तो छियासी का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी कि दोस्तों हॉफमैन के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? हॉफमैन अभिक्रिया द्वारा, हॉफमैन अभिक्रिया के द्वारा दोस्तों ऐसा किया जाता है। सतासी नंबर जो क्वेश्चन है पूछ रहे कि रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण ने किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया? रदरफोर्ड का जो प्रकीर्णन परीक्षण था वो किसके मौजूदगी को दोस्तों सिद्ध किया, ये आपको बताना है। तो सतासी का जो डी ऑप्शन है सही होगा, परमाणुओं में न्यूक्लियन, ठीक है, न्यूक्लियस, परमाणु में न्यूक्लियस होता है। ये सबसे पहले किसने दोस्तों बताया? रदरफोर्ड ने बताया। इसके बाद यहाँ पर आपका जो अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है पूछ रहे कि निम्न में से किसे और निम्न में से किसे विभाजित नहीं किया जा सकता है, किसको आप विभाजित नहीं कर सकते हैं? तो अट्ठासी का बी ऑप्शन होगा फोटोन को। किसको दोस्तों? फोटोन को हम विभाजित नहीं कर सकते हैं, ये आप याद रखेंगे। इसके बाद यहाँ जो आपका नवासी नंबर क्वेश्चन है, 89 क्वेश्चन पूछ रहे कि किस प्रकार की अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होता है? तो सबसे अधिक हानिकारक विकिरण जो है आपको बता दें कि यहाँ पर बी ऑप्शन से होगा विखंडन अभिक्रिया द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? विखंडन अभिक्रिया के द्वारा ऐसा उत्पन्न होता है। नब्बे नंबर जो आपका क्वेश्चन है, नब्बे नंबर क्वेश्चन के द्वारा दोस्तों यहाँ जो है आपसे पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम गैसों से संबंधित नहीं है? गैस से संबंधित कौन सा नियम नहीं है? तो नब्बे का जो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। फैराडे का नियम जो है वो गैस से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो फैराडे का, माइकल फैराडे का जो नियम है गैस से संबंधित नहीं तो किससे संबंधित है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण से। याद रखिएगा विद्युत चुंबकीय प्रेरण से संबंधित है फैराडे का नियम, जिसको हम लोग माइकल फैराडे भी बोलते हैं। इक्यानवे नंबर जो आपका क्वेश्चन है पूछ रहे कि प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा है? तो इक्यानवे का जो ए ऑप्शन है सही होगा, यानी कि हाइड्रोजन। कौन सा दोस्तों? हाइड्रोजन यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। बिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक जो है कौन सा तत्व है निम्नलिखित में से, ये आपको बताना है। तो बिरानवे का जो सही आंसर होगा वो बी होगा, यानी कि आप देख सकते हैं कि फ्लो, आ, फ्लोरीन, फ्लोरीन जो है सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक होती है निम्नलिखित में से। आगे बढ़ते हैं, जो तिरानवे नंबर क्वेश्चन है पूछ रहे कि तीसरे और चौथे समूह के है ना ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या है? जो ऑक्साइड तीसरा और चौथा समूह में है, पीरियोडिक टेबल के अंदर खास करके उसका बात किया जा रहा है। पीरियोडिक टेबल में तीसरे और चौथे समूह में जो भी ऑक्साइड है उसका गुणधर्म क्या है? तो तिरानवे का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है सही होगा, यानी कि बेसिक और एसिटिक है, बेसिक, बेसिक है और वो कैसे दोस्तों एसिटिक है, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चौरानवे नंबर क्वेश्चन पूछ रही है कि निम्न में से कौन सी तात्या भट्टी में है ना धातु मल के रूप में प्राप्त किया जाता है? तो चौरानवे का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, यानी कि कैल्शियम सिलिकेट जो है तात्या भट्टी में जो है धातु के रूप में प्राप्त किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ जो आपका पंचानवे नंबर क्वेश्चन है, हल्का हम बड़ा कर दें ताकि आपको दिख सके। हाँ, पंचानवे नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि पृथ्वी के गर्भ में दूसरा सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला धातु कौन सा है? तो ये ऑप्शन आपको लोहा दिया गया है, बी तांबा है, आ, इसके बाद अगला ऑप्शन है एल्यूमिनियम और डी ऑप्शन है जस्ता। तो कौन सा सही आंसर होगा? पंचानवे का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पंचानवे का ए ऑप्शन यानी कि लोहा, सबसे अधिक कौन है? दूसरा नंबर पर लोहा पाया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका छियानवे नंबर क्वेश्चन है पूछ रहे कि निम्नलिखित में से विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? ए ऑप्शन है एल्यूमिनियम, बी ऑप्शन है तांबा, सी ऑप्शन चांदी और डी ऑप्शन सोना। तो सबसे अधिक जो है यहाँ पर आपको पूछा गया विद्युत का सबसे अच्छा चालक तो चांदी होगा। यहाँ पर चांदी जो है आपको बता दें कि चांदी का जो प्रतिरोध होता है सबसे कम होता है, नहीं के बराबर होता है, जिसके कारण दोस्तों ये जो है विद्युत का अच्छा चालक है। अब बात उठता है कि इसमें चांदी में जो है सबसे अच्छा चालक क्यों है। दूसरा कारण आपको बता दें कि चांदी में फ्री इलेक्ट्रॉन का संख्या बहुत ही अधिक होता है और फ्री इलेक्ट्रॉन की संख्या जितना अधिक होगा उतना ही अधिक मात्रा में दोस्तों क्या होगा, बिजली को आसानी से पास होने में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो फ्री इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक है। दूसरी बात कि इसका प्रतिरोध भी दोस्तों कम होता है, जिसके कारण चांदी सबसे अधिक अच्छा क्या है, सुचालक है विद्युत का। संतानवे नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु सर्वाधिक भारी है, सबसे भारी धातु कौन सा है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। संतानवे नंबर जो आपका क्वेश्चन है, ए ऑप्शन है चांदी, बी है तांबा, सी है सोना, डी है सीसा। तो संतानवे का जो सी ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा, नहीं सोना। इस चारों में से दोस्तों सोना जो है सबसे भारी धातु होती है। नेक्स्ट अंठानवे नंबर जो आपका क्वेश्चन है, अंठानवे नंबर क्वेश्चन के द्वारा दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य है। बहुत कठोर भी है और बहुत तन्य भी है। तन्य उसको कहते हैं जो आप उसको अधिक क्या कर सकते हैं, तान सकते हैं, नमरा सकते हैं। तो अंठानवे यहाँ पर दोस्तों आपका जो है सही जो आंसर हो जाएगा अंठानवे का वो बी होगा, यानी कि टंगस्टन। टंगस्टन दोस्तों आपको बता दें कि बहुत कठोर भी होता है और बहुत ही तन्य भी होता है, अधिक तन्य होता है। टंगस्टन का प्रयोग कहाँ करते हैं आप लोग कमेंट के माध्यम से जरूर बताएंगे कि टंगस्टन का प्रयोग कहाँ किया जाता है। नेक्स्ट निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि निम्नलिखित में से किस तत्व के लवणों द्वारा है ना आतिशबाजी में रंग प्राप्त होते हैं। आतिशबाजी आप सभी समझते हैं, फटाके उठाके जब चलाते हैं तो उसमें रंग प्राप्त किसके कारण से होता है, आतिशबाजी में रंग किसके द्वारा जो है प्राप्त किया जाता है। तो निन्यानवे का जो दोस्तों यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, यानी कि सी आर के और बी के द्वारा, है ना। यहाँ पर जो है जो रंग आता है वो उसमें रंग देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका सौ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि आयोडीन सॉरी ऑडियो और वीडियो टेप पर कौन सा रासायनिक पदार्थ का लेप रहता है। अब तो ऑडियो वीडियो टेप आना बंद हो गया, पहले टेप आता था उसका, तो अब जो ऑडियो वीडियो टेप हुआ करता था उस पर रासायनिक पदार्थ का लेप रहता था। तो किस रासायनिक पदार्थ का लेप रहता था? ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, आयरन ऑक्साइड का वहाँ पर दोस्तों लेप लगाया जाता था, जिसके कारण जो है हम वीडियो और ऑडियो क्या कर पाते थे, देख पाते थे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। आशा करते हैं कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।